और EVM को हटा है क्योंकि EVM को transparent नहीं मना जा सकता है electronic voting machine आपके आखो के सामने रखा रहेगा और जब वो hack होगा तो आपको पता नहीं चलेगा कि यह hack है मैं vote किसे डाल रहा हूं और वो vote किसे जा रहा है यह बिल्कुल इस तरह की चीजे नहीं होनी चाहिए और चुनाव आयोग को इस पर ध्यान देना चाहिए और electronic voting machine को समाता है चुनाव आयोग कानून है क्या है चुनाव आयोग कुछ नहीं है चुनाव आयोग सत्ता पक्षपाटी के समर्थन के वज़ा से ऐसा कर रही है अने था चुनाव आयोग अगर सच में इमानदारी से काम करती तो उसे इस देश से इभियम पर यह electronic gadget नहीं है यह simple एक डबबा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास एक electronic gadget mobile phone है suppose that कुछ पल के लिए हम माल लेते हैं example के तौर पर कि यह एक electronic समान है और यह इभियम है और यह ballot paper है यह ballot paper है इसमें कोई electric वस्तू नहीं लगा है अगर इसे कोई hack करना चाहे इसके साथ छेड़ खानी करना चाहे तो नहीं कर सकता अगर करेगा भी तो पकड़ा जैस के अच्छे person है बताए कि मंदिर से विकास होगा कि स्कूल से विकास होगा मंदिर से विकास होगा क्योंकि बहुत सरे लोग बिमार हो जाते हैं तो मंदिरों में पूजा पाठ करते हैं तो उनका मतलब 40% मतलब उनका समझता के समधान हो जाता है नहीं सुने हैं तो फिर इस देश की सरकार इस देश में इतना सारा सरकारी होस्पीटल है प्राइवेट होस्पीटल उन सबका लाइसेंस रद कर दे हर मंदिर होस्पीटल क हम लोग सासाराम प्लेटफारम पे मौजूद हैं और आज इस चैनल के रिपोर्टर रितिक क्रोशन जी मौजूद हैं ये सबसे सवाल पुछते हैं और सबका विचार लेते हैं लेकिन आज कुछ इस तरह इनसे कुछ मैं अपना सवाल करना चाहता हूँ तो सर आप प्रगे टाइम्स चैनल के रिपोर्टर हैं और आज इस समय फिलहाल में जो नीव चल रहा है बहुत ही बतलब इबियम के बारे में बोला जा रहा है इबियम ऐसा है इबियम ऐसा है और सभी लोग जानते हैं कि इबियम से चुनाओं कराकर और लोग जीते हैं कि हारे हैं ये मैं नहीं जानता हूँ लेकिन इबियम से धोखा धाड़ी हो रही है कि नहीं हो रही है इसके बारे में मैं आप से जानना चाहता हूँ इसके बारे में आपका क्या रहा है देखिए पहले तो सबसे पहले मैं आपका स्वागत करना चाहूँगा जिस तरह से कि मैं सभी लोगों से कोस्टन करता रहाता हूँ आज मेरे से ही आप ये कोस्टन कर रहे है खासकर इभियम का जो मुद्द्ध है अभी विपक्ष के द्वारा जिस तरह से इस देश में उठाय जा रहा है काफी महतपूर है और शक्ता पक्ष के द्वारा यह कहा जा रहा है कि इभियम से चुनाव कराना कहिने कहीं जायज है और चुनाव पर क्रिया को असान बनाती है। लेकिन वहीं अगर इस देश का विपक्ष या जनता ही इस बात को कहती है कि नहीं इभियम खराब है इभियम से हम चुनाव करना या कराना पसंद नहीं करते हैं तो चुनाव आयोग को इस पर ध्यान देना चाहिए लेकिन चुनाव आयोग इस बात को बिल्कुल ध्यान नहीं दे रही है इस वज़ा से कहीं न कहीं विपक्ष के द्वारा या मतलब इस तरह का इलजाम भी लगाया जा रहा है कि भारत का चुनाव आयोग सरकार से मिल जुल के काम कर रही है जिस तरह से संभधानिक नियम है कि किसी भी चुनाव को बिलकुल पर्तेक्ष तरीके से ट्रांस क्यों नहीं है रीजन यह है कि अगर किसी भी इलेक्ट्रोनिक गैजट में उसमें क्या छेड़ खानी हो रहा है क्या खेल हो रहा है उसे हम समझ नहीं सकते हैं ट्रांस्पारेट का मतलब होता है बिल्कुल क्लिन साफ तोर पर दीखता हुआ होना चाहिए मतलब उस वस्तू के स साथ उस समान के साथ कोई छेड़ छाड़ ना होने पाए इस तरह की चीजे होती है अगर वहीं बैलेट पेपर की हम बात करें तो बैलेट पेपर में तमाम चीजें जो होती है वो साफ होती है और ट्रांस्पारेंट होती है अगर किसी बैलेट पेपर के साथ छेड़ खानी दबा है और यह एक मोबाइल फॉन है खाली दबा यह जो आपको मैं दिखा रहाएं यह इलेक्तरोौनिक गैजट नहीं यह सिंपल एक डबा है और यहां पर आप तो नहीं कर सकता अगर करेगा भी तो पकड़ा जाएगा लेकिन यह electronic gadget है और इसमें software डला है सब कुछ है इसके साथ छेड़खानी भी किया जा सकता है इसे सामने रखा हुआ रहेगा और इसे hack भी किया जा सकता है आपको पता नहीं चलेगा मुझे पता नहीं चलेगा अगर फोन आपका hack हो गया तो आपके बारे में सारी data जो hack करेगा उसे मिलती रहेगी लेकिन आपको पता नहीं चल पाएगा और वहीं यह जो डबबा आपको मैं दिखा रहा हूं जिसे मैं बैल पेपर मान रहा हूं अगर इसे कोई hack करना चाहिए तो hack होगा ही नहीं जी hack जब होगा तो आपको सामने स्थिखेग नहीं मेरे सामने इसके इसे कोई छेड़चाड नहीं कर रहा है लेकिन फिर भी आपके आखों के सामने यह hack है अर्थाती अट्रास पैरेंट नहीं है और चुनाव आयोग इसको ध्यान में अपने ध्यान में रखे और इभियम को इस तरह की चीजे नहीं होने चाहिए चुनाव आयोग को इस पर ध्यान देना चाहिए और इलेक्ट्रोनिक बोटिंग मसीन को समात्त करना चाहिए यह तो रही मतलब इभियम जो मसीन है इसमें गड़बड़ी हो सकता है यह इलेक्ट्रोनिक चीज है बट मैं यह पूछना कै कई वर्सों से मेरे देश में इस इभियम से चुनाव हो रहा है तो कव गरद आप मतलब कव अदम से आपको चुनाव फिट लगा कि नहीं लगा इस पर आप क्या करना चाहते हैं इसके बारे में कुछ जानते हैं देखिए चुनाव अनफिट होना और नहीं होना ये अलग की बाते हैं विपक्ष की द्वारा जिस तरह से इस तरह का आरोप लगाया जाता है अभी आपको मैं डेटा बता रहा हूं ओन रिकोर्ड ये डेटा है इस देश से 80 लाख इभियम गायब हैं इभियम जो चुनाव आयोग इभियम का रख रखाव करती है उस इभियम को इसको बिल्कुल ध्यान में रखना चाहिए कि 80 लाख जिस देश का इभियम गायब हो आपको लग सकता है कि उस देश में बिल्कुल निस्पक्स तरीके से चुनाव हो रहा है 80 लाख जो इभियम गायब हुआ वो इभियम कहां है ये जाच करने का विसा है अभी सरकार सत्ताधारी जो पार्टी है वो इस चीज का कहीन ही जाच कराती है कि 80 लाख इभियम गया कहां इस चुनाव आयोग के पास जो 80 लाख इभियम चोरी हुआ वो सरा इभियम है कहां अगर कहीं न कहीं वो इभियम होगा तो कहीं न कहीं उसका दुर्पियोग ही किया जाता होगा आपको ओन रिकोर्ट में डाटा बताना चाहूंगा जपान चाइना अमरिका यह तमाम ऐसे देश हैं जहां इभियम से चुनाओ नहीं कराए जाता है करण क्या है करण यह है कि इस इभियम को ट्रांस्पैरेंट नहीं माना जाता है इस वज़ा से कई सारे से देश हुए इंगलेंड और इंडोनोसिया इन तमाम देशों में इभियम लागू करने के बाद भी पुना से इभियम को बैन कर दिया गया इंगलेंड जैसा देश जहाँ इभियम बनता है जिस देश से इभियम बन करके भारत में आता है उस देश में अब इभियम से चुनाव नहीं कराया जा रहा है आपको कल की मैं रिपोर्ट बताता हूँ सुप्रीम कोट के कई बड़े वकीलों के सामने कल एक इंजनियर दावा किया कि चुनाव आयोग मुझे 20 इभियम मसीन दे मैं उसे बिल्कुल मेडिया के सामने कैमरा के सामने हैक करके दिखाऊंगा लेकिन चुनाव आयोग के लोग इभियम को देने के लिए तयार नहीं हुए और उस समर्थकों को कल जेल में डाल दिये गया है सरकार की अत्ताना साही है और इस ताना साही को अगर हटाना है तो इभियम को हटाना ही पड़ेगा कहीं ने कहीं इभियम से इस सरकार को फाइदा है इस वज़ा से वो इभियम क में खड़ा किया है और लोग मतलब आरोप लगा रहे हैं सेंट्रल गढ़र्मेंट पर लेकिन सुनने में आरा है कि यह आप जुठा लगा जा रहा है यूउक्या मैं सत्ता में हूँ लोग जुठा आरोप लगा रहा है इसलिए कि मैं चुनाओ हार जाओं मेरे मतलब भोटरों को कमजोर किया जा रहा है और लोग तरह-तरह की बाते कर रहे हैं इस पर आप क्या करना चाहते हैं साफ तर पर आपको मैं बताना चाहूँगा जिस चीज से आपको फाइदा होगा उस चीज को आप हाँ से जाने दिजिएगा मान लिजे कि मोबाइल फोन है इस मोबाइल से आपको बहुत फाइदा है और हमें कहीं ने कहीं इस मोबाइल से दिक्कत है तो मैं कहूंगा कि इस मोबाइल को आप हटा दीजिए हटा दीजिए तो आप हटाईएगा नहीं हटाईएगा बस वही चीज है सत्ता में जो अभी प प्तापक्स पार्टी के समर्थन के वज़ा से ऐसा कर रही है अने था चुनाव आयोग अगर सच में इमांदारी से काम करती तो उसे इस देश से इभियम को हटाना ही पड़ता विजेपी इमांदारी से चुनाव लड़ती है और इमांदारी से मोदी जी परधन मंतरी बने हैं इमांदारी से बने हैं कि नहीं बने हैं इस बात को मैं नहीं कहूंगा जिस तरह से इस देश में विपक्स की तमाम पार्टियां इंडिया कट बंदन के लोग जिस तरह से इभियम पे सवाल खड़े कर रहे हैं तो मुझे तो नहीं लगता कि इमांदारी से उनका सरकार बना मंने आपको ऐसे लग रहा है कि सिख्या सिख्याया कि अधम एकल कम कमतुम prefers आपको मैं जया है तुकि इस देश में इधर करी एका केमरा सर्ण जिस देश में सिख्याय का गया हो सकता है। अमेरिका जैसा देश जो अपने पुझी का कम से कम 20 फीस दी पैसा खर्च मातर सिच्छा पर करता है फ्री एजुकेशन पर बात करता है उस देश का आप साथ मने एथी कराईएगा इस बरतमान सरकार से यह सरकार सिच्छा पर टेक्स लगा कर रखिये तमाम सिच्छा को महांगी करती जा रही है कहां से इस देश के लोग सिच्छित हो पाएंगे यहां मंदिर की बात की जाती है यहां इसकूल और इंवर्सिटी की बात क्यों नहीं की जाती है मंदिर से गरीबों का कल्यान होगा सबका मतलब विकास होगा क्या बात करते हैं मंदिर से विकास होगा जी बिलकुल बताए कि मंदिर से भिकास होगा कि प्रेशा का समझते के समधान हो जाता है उसी से लोगों का इलाज हो जाएगा का दिकत है मोधी सरकार में बहुत सर लोगों को नोकरी मिला है और अच्छा पोस्ट में मिला है और मोधी सरकार में सुरच्छा एक नमर का मिल रहा है मोधी जी के सरकार में जतना नोकरी नहीं मिला है ना सर उतना लोग बेरेज़गार हो गाएं इस बात को आप मानिये रेलवे को बेच दिये, एरलाइन्स को बेच दिये, तमाम सरकारी चीजों को प्रेवेट करते जा रहा है, लोगों को नौकरी मिल रहा है कि नौकरी जा रहा है, आप किस दुनिया में जी रहा है? ठीक है सर, मैं आपकी बातों का मैं समर्थन करता हूँ, लेकिन तीन बार बीजेपी गुर्मेट बना चुकी है, और कौन बनाया है? हमारे देश की जनता ने, तो बार बार इस पार्टी को जनता क्यों चुन रही है? विकास हो रहा है, सब कुछ सही हो रहा है, तभी तो चुन रही है, इस चीज पर मैं बात नहीं करना चाहूंगा, अगर जनता को ऐसा लगता है, कि नहीं हमारा विकास इस पार्टी के द्वारा हो रही है, तो जनता चुने, लेकिन मेरा जो नीजी रहा है, अभी यह जो पार्टी है, वो बहतर वर्क नहीं कर रही है, इस वज़ा से अब परिवर्तन होना चाहिए, दस साल लोगों ने भाजपा का सरकार देखा, अब इस सरकार को बदलनी चाहिए, और नय चेहरा को देखना चाहिए, जो कोई भी आ है, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद, और हमारे प्रगया टैम्स चैनल के रिपोर्टर रितिक रोसंजी बहुत अच्छा विचार दिये हैं, और इसी तरह से आप लोग असिरवाद बनाये रखें, बहुत धन्यवाद, इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, और ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करें, धन्यवाद. नमस्कार, मैं प्रगया टैम्स चैनल से रितिक रोसंज, आप सभी से निवेदन करना चाहता हूं, कि यदि आप बहुजन पत्रकाइडत मैं प्रगया टैम्स चैनल को मदद करना चाहते हैं, तो आप हमें मदद कर सकते हैं, हमारा फोन पे गूगल पे नंबर है 9934240303, इस खाने का काम करेंगे, तो आप बहुजन पत्रकाइडता को आगे बढ़ाना में हमारी मदद करें, हमें आर्थिक सायता करें, धन्यबाद.